इस वीडियो में आपको लास्टेट, फीस, कटोप और इसमें अपलाई कैसे करना है इसके बारे में बताऊंगा तो हम सब इस बात को जानते हैं कि प्राइवेट मेडिकल कुलेज की इतनी फीस है इंडिया में कि हर एक स्टुडेंट को पेकरपाना मुस्किल हो जाता है boundary line पर अच्छे marks होने के बावजूद भी student in private medical college में fees के कारण admission नहीं ले पाते हैं क्योंकि इनकी fees करोड तक पहुँच जाती है इंडिया के private medical college में केरिला इस्टेट के private medical college की fees सबसे कम है यानि की tuition fees 7 लाग वा अधर expense 2 लाग है यानि 9 लाग पर यर और ये 4.5 साल की fees देनी होती है अब 9 लाग पर यर की fees भी कम नहीं है लेकिन इससे कम fees का और किसी भी state में कोई भी private medical college नहीं है जो open state हो तो सबसे कम fees वाला ये open state है open state का मतलब यहां के private medical college में other state के candidate admission ले सकते हैं यहां के private medical college में other state candidate के लिए 15% seat reserve है जिसे ओल इंडिया कोटा कहा जाता है और ये ओल इंडिया कोटा 2019 में पहली बार introduce हुआ था अब जो student केरिला इस्टेट में MBBS BDS में admission लेना चाते हैं उनके लिए केरिला इस्टेट में apply करने के लिए दो बार ही मोका दिया जाता है इसके बाद registration open नहीं होते हैं तो ये एक बार तो मार्स अप्रेल में registration open हो चुके थे और अभी फिर से reopen हुए हैं जिनकी last date 23 June दोपेर 3 बजे तक है कहने का मतलब ये है कि केरिला इस्टेट में MBBS BDS counselling के लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी last date 23 June 23 दोपेर 3 बजे तक है इसके बाद केरिला इस्टेट में MBBS BDS में admission के लिए कोई registration open नहीं होगा तो जो कंडिडेट केरिला इस्टेट के अलावा अन्य इस्टेट के हैं और वो open quota के तहट private medical college में admission लेना चाते हैं वो भी केरिला इस्टेट में अभी registration कर सकते हैं 23 से पहले पहले और जो केरिला इस्टेट के domicile candidate हैं जो 85 परसेंट वहां के government college में admission लेना चाते हैं वो भी 23 जून तक registration कर सकते हैं दुबरा से कह देता हूँ इसके बाद कोई मोका नहीं मिलेगा केरिला इस्टेट में admission के लिए चाहे कोई private medical college में admission लेना चाता है या फिर कोई भी government medical college में admission लेना चाता है उनको फोर्म अभी apply करना होगा केरिला इस्टेट के लिए बाद में registration open नहीं होंगे मैं आपको फिर से बता देता हूँ एक बार फिर बता देता हूँ केरिला इस्टेट में MBBS BDS counseling के लिए registration की last day 23 June 23 दोपेर 3 बजे तक है इसके बाद कोई मोका नहीं मिलेगा अब मैं आपको इसकी cutoff के बारे में बता देता हूँ और कैसे apply करना है इसके बारे में बता देता हूँ तो इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि केरिला इस्टेट के counseling rule कुछ अलग है एक छोटी सी mistake भी आपको counseling से बार करवा सकती है जा सकती है और आप कहां तक admission ले सकते हैं इसमें All India quota में 24 list भी दी गई है कि 2023 में आपको कैसे 24 fill करने है अब मैं आपको बताऊं कि इसमें cutoff क्या रह सकती है open quota के लिए cutoff क्या रह सकती है केरिला इस्टेट की तो केरिला स्टेट में government quota की जो 85% quota के लिए है जो केरिला स्टेट के domicile candidate admission लेते उनकी cutoff तो हाई रहती है केरिला स्टेट हाई cutoff वाले स्टेट में आता है लेकिन जो open state है जहां के private medical college में other state candidate admission ले सकते हैं तो जो 9 लाक रुपए की fees है उसके लिए last round की cutoff 450 marks रह सकती है last round होते हैं mop up round और stay vacancy round तो mop up और stay की जो cutoff है वो 450 marks तक रह सकती है यानि 450 marks तक last round में इस state में college मिल सकता है लेकिन आपको इसके लिए other state की counselling के साथ साथ कैसे eligible रहना है ये इस पर depend करता है other state candidate को eligible रहने के लिए इसमें first round, second round, mop up rounds के rules फोलो करने होंगे तो मैं फिर से बता देता हूँ इसके last round की cutoff 450 marks से रह सकती है अब इसमें apply कैसे करें तो जिन candidate ने केरिला स्टेट के 23 के लिए already registration कर रखा है जो पहले registration open हुए थे उनको दुबारा से registration करने की आवश्यक्ता नहीं है अभी वो candidate यहाँ phrase registration कर सकते हैं जिन्होंने पहले registration नहीं किया है जो march अप्रेल में registration open हुए थे उस समय registration नहीं किया है वो phrase candidate ही यहाँ पर registration करेंगे अब यह registration कैसे करेंगी वो मैं बता देता हूँ cwe.kerala.gov.in पर विजिट करेंगे आप इस परकार का इंटरफेस आएगा इसमें KEAM23 new application पर क्लिक करेंगे जैसी आप new application पर क्लिक करेंगे यहाँ पर यह आपके जो steps होंगे वो होंगे registration की fill application form की pay application form करना है upload documents image करने है आपको photo signature वगरा और certificate upload करने है और फिर print ले लेना है तो इस परकार से अब इस site पर जैसे ही आप registration करेंगे तो इसमें अगर आप पहली बार registration कर रहे हैं तो register hair पर क्लिक करेंगे और आपने पहले registration कर लिया तो candidate login पर करेंगे तो register hair पर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इस परकार का interface आएगा कि आपको 5 step में यह form complete करना है declaration पर सभी check box पर check करने के बाद में proceed for registration पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर registration के लिए details फिल करनी है और register पर क्लिक करना है तो जैसे ही register पर क्लिक करेंगे आपके पास में यह detail आजाएगी कि क्या आपने इसको edit करना है या submit करना है तो आप submit पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर तो जैसे ही click करेंगे आपके application नमबर show हो जाएंगे आपका नमबर show हो जाएगा application नमबर और proceed to fill application form पर click करेंगे तो जैसे ही click करेंगे select course में अगर mbbs bds में admission लेना चाहते हैं तो medical पर click करेंगे save and proceed पर click करेंगे इसके बाद basic details यहां fill करेंगे और basic detail फिल करने के बाद आप ये 5 step complete करके यनि की 4 step आपको complete करने हैं पांच में step में आपको application form का print ले लेना है जो 5 step मैंने बताई है आपको registration की step है first वाली उसके बाद में दूसरी step basic details की है फिर आपको documents upload करने है photo signature image upload करने है उसके बाद में registration fees पे करने है और last में print ले लेना है अब आपको problem कहां सकती है इस form में तो इस form में nativity proof के लिए आप passport upload कर सकते हैं अगर आपके पास passport है तो passport upload कर सकते हैं नेटिविटी में आप यहां nk2 शो करेंगे nk2 का मतलब है non kerala light आप इसमें शो करेंगे यहां पर तो इसमें आपने यहां पर इसके लिए जो proof देना है वो proof है या तो आप nativity के लिए 12th की mark seat दे सकते हैं या फिर आप यहां पर यह एक इसकूल का परफोर्मा दिया हुआ है यह certificate इसकूल से जहां से आपने 12th class पास की है उस certificate के परफोर्मा पर signature करवा के principal के signature करने के बाद इसको upload कर सकते हैं या फिर आप passport कर सकते हैं नेटिविटी प्रूप के लिए तो यह तीन documents आपके लिए eligible हैं मैं तो यहां पर कहूंगा कि आपके पास में 12th की mark seat हर एक student के पास होती है तो आप 12th की mark seat upload कर दें वो सबसे अच्छा तरीका है यहां पर तो आप हमारे चैनल को subscribe करके रखें क्योंकि इस परकार की information हम लेके आते रहते हैं counseling related सारी information आपको हमारे चैनल पर मिलेगी तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिन